हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं law of exponents. तो बच्चों सबसे पहला कंफ्यूजन क्या आता है आपको कि भाई ये exponent होता क्या है, ठीक है। एक चीज होती है पावर, आपने सुना होगा पावर, और एक चीज आपने बार बार सुना होगा exponent. और आप इन दोनों वर्ड्स को लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में हैं कि दोनों वर्ड अलग अलग हैं, क्या दोनों सेम है, ठीक है, क्या दोनों अलग अलग वर्ड हैं या दोनों सेम है। चलिए मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करता हूं आज। बच्चों क्या होता है कि जैसे कि ए है कोई नंबर और इस पर पावर लगा दी आपने एम, ठीक है, कोई नंबर है उस पर ये पावर, तो ये जिस पे पावर लगी है मतलब ए पर पावर लगी हुई है, तो ए को तो हम क्या कहेंगे, बेस कहेंगे, और जो नंबर पावर में होगा, ठीक है, मतलब एम, इसको हम कहेंगे पावर। बस सीधी सी बात है। तो exponent क्या होता है? तो बच्चों ये पूरा नंबर जो बनता है, ये पूरा ए पर पावर एम, इस पूरे को हम कहते हैं exponent. क्या कहते हैं? exponent. जैसे एग्जाम्पल हमने यहां पर लिखा टू पर पावर सिक्स, तो बेस क्या हो गया यहां पर टू हो गया, पावर क्या हो गई सिक्स हो गया, और exponent क्या हुआ? तो exponent जब आपसे पूछा जाएगा तो हम कहेंगे टू पर पावर सिक्स, पूरा पढ़ेंगे फिर, ठीक है। बेस क्या हुआ टू हुआ, पावर क्या हुई सिक्स हुई, और exponent क्या हुआ टू पर पावर सिक्स, ठीक है, क्लियर। अब यहां पर हमें कुछ रूल्स, कुछ लॉ हमें यहां पर पता होना चाहिए ताकि हम इससे रिलेटेड, exponent से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं उन्हें आसानी से कर पाए। तो पहला लॉ यहां पर यह है बच्चों कि मान लो हमारे पास एक नंबर है ए और इस पर पावर है एम, और यहां पर एक नंबर है ए और इस पर पावर है एन, और ये दोनों कर रहे हैं मल्टीप्लाई। अब यहां पर देखो बेस सेम है, बेस कैसा है सेम है। जब भी आपको ऐसा दिखे कि हमारा बेस सेम है और मल्टीप्लिकेशन हो रहा है तो पावर का सम कर देना आंसर में, बेस वही ले लेना और पावर को सम कर देना दोनों की, ठीक है, और आपका आंसर आ जाएगा ए पे पावर एम प्लस एन, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको करके दिखाऊं, जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा टू पे पावर थ्री इंटू टू पर पावर फोर, तो आंसर क्या बनने वाला है कि बेस तो वही रहेगा टू, क्योंकि बेस दोनों जगह पे सेम था, और पावर क्या हो जाएगी सम हो जाएगी, तो थ्री एंड फोर कितना हो जाएगा सेवन, ठीक है। अच्छा दूसरा लॉ देखिए बच्चों, क्या हुआ कि हमने क्या करा कि बेस को अब हम अलग अलग कर देते हैं, मल्टीप्लिकेशन में ही रखते हैं सवाल को, और बेस हमने देखिए अलग अलग कर दिया और पावर को सेम कर दिया। अब जब पावर सेम हो गई और बेस अलग अलग हो गया तो बेस आपस में मल्टीप्लाई करके एक प्रोडक्ट दे देंगे आपको, और पावर वही रहेगी जो पावर है, ठीक है, एम पावर है तो पावर एम ही रहेगी, और ये प्रोडक्ट आ जाएगा ए और बी का। इसका एग्जाम्पल यहां पर देखते हैं।
और जो जैसे कि हमने लिखा टू पर पावर थ्री और लिखा थ्री पर पावर थ्री, तो ये जो बेस है वो अलग अलग है, यहाँ पर पावर सेम है, तो बेस आपस में मल्टीप्लाई कर जाएंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स और पावर वही रहेगी थ्री, ठीक है। ये दूसरा लॉ। तीसरा लॉ देखते हैं बच्चों यहाँ पर। तीसरा लॉ क्या है कि अगर ए पर पावर है m और वो अब डिवीजन का लेते हैं, ठीक है, ए पर पावर है m और ए पर पावर है n, ठीक है, तो ये वाला जो आगे वाला नंबर होगा ये होगा हमारा डिविडेंड और ये होगा हमारा डिवाइजर। तो इस केस में क्या होता है कि बेस सेम है, ठीक है, बेस सेम है तो बेस तो वही रहेगा और डिविडेंड की पावर से डिवाइजर की पावर को हम घटा देंगे, ठीक है। क्या करना है हमें, डिविडेंड की पावर से डिवाइजर की पावर को घटा देना है आपको, ठीक है, क्लियर। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल करके दिखाऊं, जैसे यहाँ पे टू पर पावर फोर, ये थर्ड वाले का एग्जाम्पल है, इनटू टू पर पावर थ्री, तो यहाँ पे बेस सेम है तो क्या करना है, पावर को घटा देना है। डिवाइजर क्या है, डिवाइजर की पावर क्या है four minus dividend, sorry dividend की पावर क्या है फोर और डिवाइजर की पावर क्या है थ्री, तो फोर में से थ्री गया कितना बचा वन, तो टू पर पावर वन, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए इसका नेक्स्ट लॉ देखते हैं क्या है, फोर्थ। अब यहां पे क्या करते हैं कि ए पर power m divide by B पर पावर m। अब इस केस में क्या है कि आपके डिविडेंड का जो बेस है और जो डिवाइजर का जो बेस है वो दोनों अलग अलग हैं, लेकिन पावर सेम है, तो जो डिविडेंड है वो डिवाइड हो जाएगा डिवाइजर से, मतलब ए जो है वो बी से डिवाइड हो जाएगा और फिर जो क्यूशेंट आएगा उस पर पावर वही बनी रहेगी जो पावर थी एम, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे टेन पे पावर थ्री इंटू फाइव पे पावर थ्री, तो फाइव जो है वो टेन को डिवाइड कर देगा, पावर वही बनी रहेगी थ्री, तो फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आ जाएगा टू पर पावर थ्री, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल होगी। नेक्स्ट लॉ बच्चों देखते हैं यहाँ पर फिफ्थ लॉ, ठीक है, ये चार लॉ आपके क्लियर हो गए इतने, ठीक है। अब हम नेक्स्ट लॉ देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है हमारे पास, मान लीजिए कि ए कोई नंबर है उस पर पावर है m और इस नंबर पर एक और, अब ये जो नंबर बना नया पावर के साथ exponent पे एक और पावर, इस exponent पे एक और पावर आ गई n, मतलब पावर के ऊपर पावर आ गई। तो जब भी ऐसा होता है तो पावर पे पावर जब होती है तो पावर पावर आपस में मल्टीप्लाई कर जाती है, मतलब m इंटू एन हो जाए, ठीक है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ क्या होगा। जैसे कि हमारे पास है टू पर पावर थ्री और इस पर पावर हमने लगा दी टू, तो ये पावर पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी, टू पर पावर सिक्स बन जाएगा, ठीक है। ये हमारा फोर्थ लॉ था। अब बच्चों एक और लॉ हमारा सिक्स्थ लॉ, ठीक है।
सिक्स लॉ क्या है कि अगर कोई नंबर ए है उस पर पावर आ गई जीरो, ठीक है, कोई भी नंबर है जिस पे पावर है जीरो, तो अगर किसी भी नंबर पे जीरो की पावर है तो उसकी वैल्यू होती है वन बच्चों, ठीक है। बच्चों कोई भी नंबर हो, एक हजार क्यों ना हो, एक हजार पे भी अगर जीरो की पावर लगा दी तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। हमने यहाँ पर एक लाख पे भी, एक लाख पे भी अगर हमने जीरो की पावर लगा दी तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। अब ये किसी नंबर पर जब जीरो की पावर लगाते हैं तो वन हो जाता है, और ऐसा क्यों होता है वो हम लोग एक नए वीडियो में, एक नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर सीखेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि किसी नंबर पर जब जीरो की पावर आ जाती है तो वन क्यों होता है। और ये laws of exponents की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और नोट कर लें ये सारे लॉज। यहाँ पर सिक्स लॉज मैंने आपको बताए exponents के, और exponents क्या होता है, पावर क्या होती है और बेस क्या होता है, ये सब मैंने आपको समझाया। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।